हेलो दोस्तों, welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। इस वीडियो में बेसिकली मैं इंग्लिश लिटरेचर की एक सीरीज़ शुरू करने जा, जा रहा हूं, जो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे वह TGT हो, चाहे PGT हो, चाहे दिल्ली एसएसबी हो, चाहे NET हो, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंग्लिश लिटरेचर के जितने भी इंपॉर्टेंट राइटर हैं, वर्क हैं, उनके उससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और फैक्ट और पॉइंट हैं, उनको लेके भी सीरीज़ शुरू होगी, जिसमें मैं कमलेश चौहान आपके सारे डाउट को क्लियर करूंगा। बेसिकली इस वीडियो में हम बात करेंगे the rape of the lock, जो 1712 में अलेक्जेंडर पोप के द्वारा पब्लिश कराई जाती है। इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं और वो इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या होते हैं और पॉइंट क्या क्या है, इस सब चीज़ों पे बात करेंगे। और ये पॉइंट ऐसे हैं कि इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। आप लोग ये ध्यान दीजिए, अगर इस पॉइंट को आप तैयार कर लेते हैं तो इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा रेप ऑफ लॉक से, क्योंकि आने वाले कई एग्जाम में देखा गया है कि रेप ऑफ लॉक से बहुत सारे हमारे जो क्वेश्चन होते हैं आते ही रहते हैं, चाहे TGT हो, PGT हो, दिल्ली एसएसबी हो, KVS, NVS, जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें कहीं ना कहीं इससे क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो आइए आज की वीडियो बिना देरी किए शुरू करते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हम चैनल से जुड़ जाएं। अगर इस सीरीज को आप लोग कंटिन्यू कराना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में करिए, ऐसी ही इंटरेस्टिंग सीरीज मैं लेके आता रहूँगा। आइए आज की वीडियो शुरू। Rape of the Lock Alexander Pope के द्वारा लिखी गई है। बेसिकली यह जो है 5 कैंटो में 1 से 5 कैंटो तक लिखी गई है। और इसकी अगर बात करें, कभी-कभी एग्जाम इसकी पब्लिकेशन डेट पूछ ले जाती है, सेवेंटी ट्वेल्व यानी 1712 में इसे पब्लिश कराया गया अलेक्जेंडर पोप की। देखिए इसमें मैं इक्वल इंपॉर्टेंट पॉइंट पे डिस्कस करूंगा जो एग्जामिनेशन कहीं ना कहीं पूछे गए वो पॉइंट हैं या किसी न किसी माध्यम में इसको लेके एक इम्पोर्टेंट फैक्ट के रूप में आपको दर्शाया गया है। अब देखिए the rape of the lock आप 5 कैंटो में लिखी गई है, पहली चीज़ आप याद करिएगा। और यह 1712 में पब्लिश कराई जाती है अलेक्जेंडर पोप के द्वारा। देखिए अगर इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट में पहली पॉइंट अगर बात करूं, यह मॉक इपिक है, it is mock epic written in 5 canto. तो यानी एग्जामिनेशन पॉइंट में या दो पॉइंट आपके सामने निकल के आते हैं, पहला कि यह मॉक इपिक है और दूसरा यह 5 कैंटो में लिखी गई है। एग्जामिनेशन में सीधे सीधे यह पूछ जाता है कि in which form the Rape of the Lock has written, तो सीधे मॉक इपिक पे आपको ऑप्शन क्लिक करना है। और दूसरा क्वेश्चन बनेगा how many canto और how many section in Rape of the Lock, इसमें सीधे सीधे 5 कैंटो या 5 सेक्शन में इसे डिवाइड किया गया है। पहला पॉइंट क्लियर हुआ कि it is written mock epic and written in 5 canto. अगर दूसरे पॉइंट पे अगर बात करें, the poem was based upon the actual incident, यानी एक्चुअल इंसिडेंट पे बेस्ड है। फर्स्ट अपेयर यानी जो इसकी पहले इसे देखा गया था एनोनिमसली, जो एनोनिमसली देखा गया था लिटन के जो है लिटर्स के मिसलनी में, ठीक, लिट-, लिंटन्स मिसलनी में इसे देखा गया था पहली बार, जो 1711 में आता है।
और उसके बाद 1712 में इसे पब्लिश कराया जाता है। जो पहली घटना, जो एक्चुअल इंसिडेंट इसे देखा गया था लिटन्स मिसलेनी में, वह 1711 में देखा गया था। यह NET लेवल का क्वेश्चन है, आप देख लीजिएगा। फर्स्ट अपेयर किया हुआ था लिंटर्स मिसलेनी, ठीक, इसको देख लीजिएगा आप लोग। और इस पब्लिश कब किया था, 1712 में इसे पब्लिश्ड कराया गया था। अगर इसी क्रम में अगर अब तीसरे पॉइंट की तरफ आगे बढ़े, it was most obvious element in the burlesque. देखिए इसमें बर्लेस्क बहुत ज़्यादा यूज किया गया, मैं एलिमेंट क्या है बर्लेस्क। और इसमें देखिए सटायर एंड मॉक हीरोइक, इसमें सटारिकल भी यूज किया गया है या मॉक हीरोइक, यानी सटारिकल या मॉक हीरोइक दोनों कंसेप्ट एक ही है लगभग लगभग। इसमें क्या एक सटायर बेस्ड इपिक है, ये ध्यान दीजिएगा, ये पूछा जाता है। बर्लेस्क के रूप में यूज की गई है, सटायर के रूप में और मॉक हीरो के रूप में इसमें एलिमेंट यूज किया गया है, ठीक। अब इसमें कभी-कभी एग्जाम में भी पूछ लेता who is the heroine of the Rape of the Lock, तो यानी यहाँ पे सीधे सीधे आपको बनेगा point, Belinda is the heroine of the poem. जो बिलिंडा होती है वह इस इपिक की यानी पोएम की क्या होती है, हीरोइन होती है। आप लोग इतना ध्यान रखिएगा क्योंकि मेन रियल करेक्टर इन्हीं बिलिंडा का ही रहता है। ओवरऑल इसमें जो कहानी, इस पर कहानी पे भी एक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप लोग को डिटेल वीडियो चाहिए कमेंट करिए कि इसकी स्टोरी पे मैं एक वीडियो लाऊं कि कैसे बिलिंडा के ऊपर इसके लॉक को काट दिया जाता है और कैसे इसने पूरी घटनाएं, कैसे इनके एक देखने समुद्र के ऊपर बिजली कड़कने लगती है, इस सारी इंसिडेंट पर अगर इसकी कहानी आपको जाननी है तो कमेंट बॉक्स में छोड़िए, मैं इस पर बनाऊंगा। और इस सीरीज को आप कंटिन्यू करना चाहते हैं ज़रूर बताएं आपको इस सीरीज कैसी लग रही है, इंपॉर्टेंट पॉइंट और फैक्ट्स की, और इससे रिलेटेड जितने भी इंग्लिश Literature के राइटर हैं मैं उसको लेके आऊँगा अगर आप लोग को अच्छी लगेगी तो, ठीक। अब देखिए अगले पॉइंट पर अगर बात करें, the subject matter of his poem, his ode to the suggestion of his friend Caryll. Caryll जो इनके फ्रेंड रहते हैं, इसका सब्जेक्ट मैटर रहता है, जो पोएम लिखते हैं इनके जो अलेक्जेंडर पोप के फ्रेंड रहते हैं वो कैरल, कैरल के माध्यम से इन्होंने इसको सजेस्ट किया, करे कैरल ने इनको सजेस्ट किया तो अलेक्जेंडर पोप ने इसको लिखा। अब देखिए इनको कैरल को लेके आगे भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा, वो अब देखिएगा, इसको इस पॉइंट को यहाँ रोकते हैं, इसके बाद आगे चलते हैं। The poem written in heroic couplet, ये चीज़ आप लोग मस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा कि यह पोएम जो लिखी गई है किसमें, हीरोइक कपलेट में लिखी गई है, ठीक, हीरोइक कपलेट। तो हीरोइक कपलेट की क्वालिटी ये होती है कि जो इसकी एंडिंग लाइन होती है लास्ट में, जैसे A B A B B C D D, यानी ये दो सिंबल इसमें लास्ट में कपलेट में रहेंगे, चाहे डी डी हो, चाहे ई ई हो, चाहे एफ एफ हो, तो ये राइमिंग स्कीम इसकी ये होती है, ठीक। तो यह बेसिकली हीरोइक कपलेट में लिखी गई है, ये फैक्ट आपको जानने की ज़रूरत है। और यह क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया है, झारखंड PGT में पूछा गया है, NET में पूछा गया है। ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है कि in this poem four kind of spirit, यानी इस पोएम में जो है इपिक है जो, इसमें चार प्रकार के स्पिरिट का ही यूज किया गया है। वो चार प्रकार के स्पिरिट कौन कौन से रहते हैं जो बिलिंडा को कैसे को संभालती हैं, बिलिंडा की रक्षा करती हैं, बाहर की जो दुनिया होती है बुरी नज़रों से बचाती हैं। वो चार प्रकार की स्पिरिट कौन कौन होती हैं? क्या सेलामेंडर होती है पहला, सेलामेंडर पहली स्पिरिट इसमें देखने को मिलेंगी। निम्स होती है दूसरी स्पिरिट, जीनोम्स होती है तीसरी स्पिरिट, और सैलेप्स होती है, जिसे आपको एरियल, एरियल का करेक्टर इसमें एक होता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट करेक्टर होता है। वह एरियल को, एरियल बिलिंडा को उठाता है, जगाता है, कैसे क्या करता है। ये चीज़ें हैं, चार प्रकार के स्पिरिट हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा, salamander, nymphs, gnomes and Ariel. ठीक, अब देखिए अगर इसमें आगे अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो पोप यूज रेसोकेरियन एलिमेंट, यानी रूसोकेरियन एलिमेंट को इन्होंने इसमें प्रयोग किया है। अब ये एलिमेंट कभी कभी पूछा जा सकता है किस प्रकार का एलिमेंट्स है, तो रोजोकेरियन कोरेशियन एलिमेंट इसमें प्रयोग किया गया। अब बेसिकली एक पॉइंट ये भी बन के आता है कि द पोएम किसको डेडिकेट किया गया था, जो यह रेप ऑफ द लॉक था अलेक्जेंडर पोप ने किसको डेडिकेट किया था, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बन के आता है। आराबेला फॉर्मल, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यह जो रेप ऑफ द लॉक है किसको डेडिकेट की गई थी, वो आराबेला फॉर्मर थी। और जॉन कैरल जो इनके मित्र थे, give the advice to written his this poem, जो वही एडवाइस दिए थे कि आप इस तरह की एक इपिक को लिखिए जिसमें इस तरह की घटनाएं हों, लॉफ्टी एलिमेंट हों, सटारिकल वे हो, जो इपिक के रूप में दिखाया जाए। जॉन कैरल, इसको आप ध्यान दीजिएगा, जॉन कैरल के सजेशन पे ही इपिक के जो लिखी गई बेसिकली, और यह डेडिकेट की गई थी और अराबेला फॉर्मल के और रुसिकेरियन एलिमेंट प्रयोग किया गया था। फोर टाइप की जो स्पिरिट होती हैं, सलासमेंडर, नेम्स, जिनोम्स और एरियल। तो बेसिकली ये इस वीडियो में एक छोटी सी इंट्रोडक्टरी वीडियो थी जिसमें मैंने बेसिक पॉइंट केवल बताया कि कैसे इसके फाइव कैंटो हुए, क्या चीज़ें हुई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमें लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। अगर आपको किसी स्पेशल टॉपिक को वीडियो चाहिए वो भी कमेंट आप कर सकते हैं। अगर इस सीरीज को कंटिन्यू रखना है तो वो भी आप कर सकते हैं। बस इस सीरीज को यहीं अंत करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.